जय हिंद दोस्तों, मैं रजत शुक्ला एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना के बारे में, जिसे हम USBRL rail project भी कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को हरी झंडी दिखाकर उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना की जो शुरुआत की है और टनल T50 के बारे में। इसलिए दोस्तों, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक USBRL पर देश की सबसे लंबी रेलवे सुरंग का उद्घाटन किया और कश्मीर घाटी की पहली विद्युतीकरण रेलगाड़ी को हरी झंडी दिखाई। दोस्तों, एक रेलवे अधिकारी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू में मौजूद थे और उन्होंने डिजिटल तरीके से एक साथ दो इलेक्ट्रिक ट्रेन रेलगाड़ियों को हरी झंडी दिखाई, जिनमें से एक श्रीनगर से संगलदान तक और दूसरी संगलदान से श्रीनगर तक चलेगी। दोस्तों, अधिकारियों ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री ने 48.1 किलोमीटर लंबे बनिहाल खाड़ी सुंबड़ संगलदान खंड का भी उद्घाटन किया। इस खंड पर यह सबसे लंबी सुरंग है जो 12.77 किलोमीटर लंबी है और T50 के नाम से जानी जाती है। दोस्तों, उत्तर रेलवे के अनुसार अब ट्रेन बारामूला से बनिहाल होते हुए संगलदान तक चल सकती है, जो पहले अंतिम गंतव्य स्टेशन या शुरुआती स्टेशन हुआ करता था। दोस्तों, टनल T50 को बनिहाल खाड़ी सुंबड़ संगलदान खंड पर पड़ने वाली 11 सुरंगों में से सबसे चुनौतीपूर्ण माना जाता है। परियोजना से जुड़े रेलवे अधिकारियों के अनुसार सुरंग का काम 2010 के आसपास शुरू हुआ था और इसे चालू करने में लगभग 14 साल लग गए। इसमें आपातकालीन स्थितियों से निपटने के लिए सुरंग के अंदर सभी सुरक्षा उपाय किए गए हैं। दोस्तों, किसी भी आपातकालीन स्थिति में यात्रियों को निकालने के लिए टनल T50 के अंदर समानांतर बचाव सुरंग का निर्माण किया गया है। अधिकारी ने मीडिया रिपोर्ट PTI भाषा को बताया कि आग लगने की घटना से निपटने के लिए सुरंग के दोनों किनारों पर पानी के पाइप बिछाए गए हैं और हर 375 मीटर पर एक वाल्व लगाया गया है ताकि आग की लपटें को बुझाने के लिए ट्रेन पर दोनों तरफ से पानी का छिड़काव किया जा सके। उन्होंने आगे कहा कि अन्य लंबी सुरंगों के लिए भी बचाव सुरंगें बनाई गई हैं। दोस्तों, जिस घड़ी का हम सबको था इंतजार, वो घड़ी आ गई। 20 फरवरी ने खुद को भारतीय रेलवे के इतिहास में एक लाल अक्षर वाले दिन के रूप में दर्ज किया, क्योंकि उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक USBRL पर देश की सबसे लंबी परिवहन सुरंग T50 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश को समर्पित किया गया। उन्होंने कश्मीर घाटी की पहली विद्युतीकरण ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई। रेलवे ने एक अधिकारी ने कहा, एक साथ दो विद्युतीकरण ट्रेनें, एक डाउन दिशा में श्रीनगर से संगलदान तक और दूसरी ऊपर दिशा में संगलदान से श्रीनगर तक सेवा शुरू हुई है।
दोस्तों, मंगलवार को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कश्मीर को कन्याकुमारी तक रेल मार्ग से जोड़ने के विस्तार कार्य और श्रीनगर से संगलदान और संगलदान से बारामूला तक चलने वाली नई ट्रेनों का जिक्र भी किया। दोस्तों, वह दिन अब दूर नहीं जब लोग कश्मीर से ट्रेन पकड़कर देश भर में यात्रा कर सकेंगे। अधिकारी ने कहा कि सुरंग जो 12.77 किलोमीटर लंबी है और T50 के नाम से जानी जाती है, खाड़ी सुम्बड़ खंड के बीच आती है। साथ ही उन्होंने आगे बताया कि प्रधानमंत्री ने USBRL के 48.1 किलोमीटर लंबे बनिहाल खाड़ी सुम्बड़ संगलदान खंड का भी उद्घाटन किया। दोस्तों, कुल 272 किलोमीटर USBRL परियोजना में से 209 किलोमीटर को चरणों में चालू किया गया है। 118 किलोमीटर लंबे कांजीगुड़ बारामूला खंड के बीच पहला चरण अक्टूबर 2009 में शुरू किया गया था। इसके बाद जून 2013 में 18 किलोमीटर लंबा बनिहाल कांजीगुड़, जुलाई 2014 में 25 किलोमीटर लंबा उधमपुर कटरा और हाल ही में 48.1 किलोमीटर लंबा बनिहाल संगलदान खंड शुरू किया गया। विशेष रूप से चिनाब नदी पर 359 मीटर ऊंचा दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्क ब्रिज भी USBRL के कटरा से बनिहाल खंड तक महत्वपूर्ण लिंक के अंतर्गत आता है।